Hello friends, learn free export import video series के ट्वेल्थ वीडियो में आपका स्वागत है। I am Paresh Solanki, international export import trainer and exporter. इस सीरीज के आगे के वीडियो आपने नहीं देखे तो आप मेरे यूट्यूब चैनल में जा सकते हो और वहां पे ये सीरीज के सारे वीडियो आप देख सकते हो और अपने घर पे बैठे बैठे फ्री में export import सीख सकते हो। ये वीडियो में आपको बताऊंगा how I prepare document for export. Yes, export के लिए डॉक्यूमेंट कैसे प्रिपेयर करना। जब आपका ऑर्डर आ जाएगा उसके बाद आप खुद मैन्युफैक्चर हो तो आपको गुड्स बनाना पड़ेगा, या आप मर्चेंट हो तो आपको मैन्युफैक्चर को ऑर्डर देना पड़ेगा, वो गुड्स आपके लिए बनाएगा। जब गुड्स रेडी हो जाएगा उसके बाद आपको क्या करना है, Export करना है। तो Export करने के लिए आपको Export के डॉक्यूमेंट बनाने पड़ेंगे। तो मैं खुद एक exporter हूं, तो मैं कोई भी प्रोडक्ट Export करता हूं तो उसके डॉक्यूमेंट में कैसे बनाता हूं। देखिए, export import के जो डॉक्यूमेंट है बहुत ही क्रिटिकल है, मतलब यहाँ पे एक्यूरेसी के साथ काम करना है। ये कोई डिफिकल्ट नहीं है, पहले मैं आपको बता दूं ये डिफिकल्ट नहीं है, बट आपको नहीं आता है तो आपके लिए डिफिकल्ट हो सकता है। दूसरा है टाइम टेकिंग प्रोसेस भी हो सकता है। तो आपको क्या करना है, पहले से प्लानिंग करना। जब मैं Export करता हूं मेरा ऑर्डर कंफर्म हो जाता है और गुड्स बन जाता है, तो उसके बाद मैं प्लानिंग करता हूं। तो सबसे पहले मैं प्लानिंग करता हूं कि गुड्स को कब भेजना है, Export करना है, कौन सी डेट को उसको एफओबी करना है, उस हिसाब से कंटेनर का और शिप का प्लानिंग करना पड़ता है। तो सीएचए को कॉन्टेक्ट करके पूछना है कि शिप कौन सी डेट का अवेलेबल है, उस हिसाब से हमको क्या करना है, प्लानिंग करना है। जैसे ही हमारा Export का डेट फाइनल हो जाता है उसके बाद सीएचए को बोल देना है कंटेनर का बुकिंग आप ले लीजिए। सीआईएफ इनकोटर्म है तो कंटेनर exporter बुक करता है और हमें जो है सीएचए को बोलना पड़ेगा कि कंटेनर का जो है बुकिंग ए डेट में ले लीजिए, हमें ए डेट में स्टफिंग करना है। जब प्लानिंग फाइनल हो जाता है और गुड्स जो है रेडी हो जाता है तो सबसे मैं पहले मैं बनाता हूं पैकिंग लिस्ट। यस, ये इंपॉर्टेंट है। देखिए, सबसे पहले आपको क्या करना पड़ेगा, जो भी रेडी प्रोडक्ट हुआ है उसका आपको ग्रॉस वेट करना पड़ेगा, उसका आपको नेट वेट करना पड़ेगा। ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज है। कई बार क्या होता है, समझो बायर ने मुझे 1000 जींस पैंट का ऑर्डर दिया है, ड्यू टू सम रीजन 1000 की जगह 800 जींस पैंट बने हैं, तो बायर से कोऑर्डिनेट करना पड़ेगा, कोई ऐसा ऐसा सिचुएशन हो गया, ऐसा ऐसा हो गया, तो अभी मैं आपको जो है 800 भेज रहा हूं। तो देखिए यहाँ पे परफॉर्मा इनवॉइस हमारा जो था वो 1000 जींस पैंट का था, अभी यहाँ पे एक्चुअली जा रहे 800 जींस पैंट जा रहे, वो चलेगा। बायर जो है आपको हाँ बोलेगा, यस बोलेगा, तो 800 Export आप कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है इतना। बट यहाँ पे जो है एक्यूरेसी से पैकिंग लिस्ट बनाना पड़ेगा। अगर आप मर्चेंट exporter हो तो जो मैन्युफैक्चरर है उससे आपको ग्रॉस वेट और नेट वेट लेना पड़ेगा। अगर आपको gross weight and net weight product का प्रॉपर नहीं मिलता है तो फिर आपको पैकिंग लिस्ट बनाने में प्रॉब्लम हो सकता है। इसलिए क्या कीजिए, खुद मैन्युफैक्चरर हो तो खुद सारा जो है ग्रॉस वेट नेट वेट कर लीजिए। अगर आप मर्चेंट exporter हो तो जो मैन्युफैक्चरर है उससे पूछना आपको पड़ेगा कि मेरी जो प्रोडक्ट है उसका एग्जैक्ट वेट क्या है, मतलब प्रोडक्ट का वेट और पैकिंग के साथ उसका ग्रॉस वेट क्या है। ओनली प्रोडक्ट के वेट को नेट वेट बोलते हैं। मतलब मेरे हाथ में यहाँ पे बॉटल है, आप देख सकते हो, इसके वजन को बोलते हैं नेट वेट। और यहाँ पे आप देख सकते हो बॉक्स है, तो ये बॉक्स को जो है बॉटल के अंदर भरा जाता है, उसको ग्रॉस वेट बोलते हैं। ओनली ये बॉटल के वेट को नेट वेट बोलते हैं। बॉक्स के साथ ये जो बॉटल है उसके वेट को ग्रॉस वेट बोलते हैं। तो प्रॉपरली जो है मैं पैकिंग लिस्ट बनाता हूं, उसके बाद जो है इनवॉइस बनाना है कि जो भी प्रोडक्ट हम एक्सपोर्ट कर रहे हैं वो सब आ गई, उसका रेट वगैरह क्या है, तो आपको बिल बनाना है। इनवॉइस मतलब नॉर्मल बिल, तो आपको इनवॉइस बनाना है। मैं खुद जो है पहले पैकिंग लिस्ट बनाता हूं, उसके बाद इनवॉइस बनाता हूं। नेक्स्ट डॉक्यूमेंट जो है वो है फुमिगेशन। तो इसमें क्या करना पड़ेगा, आपका वुडन बॉक्स वगैरह पैकिंग है तो आपको जो है वो बॉक्स का फुमिगेशन करना पड़ेगा और उसका जो है सर्टिफिकेट भी बनवाना पड़ेगा। तो वो फुमिगेशन एजेंसी वाला करके देगा, बट आपको क्या करना पड़ेगा, एडवांस में प्लानिंग से फुमिगेशन एजेंसी को कांटेक्ट करना है, उसका बंदा आएगा और जो है आपका जो प्रोडक्ट है, जो बॉक्सेस है, उसको फुमिगेट करेगा। उसके बाद पूरा सारा प्रोसेस हो जाएगा, उसके बाद वो सर्टिफिकेट हमको देगा। नेक्स्ट है शिपिंग बिल फाइल करना पड़ेगा। शिपिंग बिल क्या है वो आगे के वीडियो में आपको बताऊंगा डिटेल में कि शिपिंग बिल क्या होता है, इसमें क्या क्या डिटेल्स वगैरह आती है। बट आप एक्सपोर्ट करते हो तो आपको शिपिंग बिल फाइल करना पड़ेगा, जो सीएचए आपके बिहाफ पे फाइल करेगा। तो हमको क्या करना है, शिपिंग बिल फाइल करवाना है। तो हमारा जो सीएचए है पूरा शिपिंग बिल फाइल करेगा कि ये जो प्रोडक्ट एक्सपोर्ट हो रहा है इसके अंदर इतने इतने बॉक्सेस है, इतनी इतनी प्रोडक्ट है, इतना इसका वेट है, इतना ग्रॉस वेट है, इतना नेट वेट है, वो पूरा जो है कस्टम को पूरा इंफॉर्मेशन देगा और शिपिंग बिल सीएचए फाइल करेगा। नेक्स्ट जो है depend on product phyto sanitary certificate निकालना पड़ेगा। वो कंपलसरी नहीं है, एग्रीकल्चर वगैरह प्रोडक्ट है तो उसमें कंपलसरी है, तो वो निकालना पड़ेगा, तो वो भी ऑनलाइन मिलता है, उसको निकालना है एक्सपोर्ट के लिए। नेक्स्ट जो है थर्ड पार्टी इंस्पेक्शन, कंपलसरी नहीं है बट बायर ने बोला है कि आपको थर्ड पार्टी इंस्पेक्शन एसजीएस का देना पड़ेगा, तो उसका क्या प्रोसीजर रहेगा मैं आपको बताता हूं। तो मैं क्या करता हूं, तो जैसे कंट्री का प्लानिंग होता है मैं एसजीएस को कॉल कर देता हूं कि भाई ये तारीख को, ये डेट को, ये हमारी फैक्ट्री, ये लोकेशन, ये हमारा गोडाउन पे लोडिंग है, तो आप आ जाइएगा। तो वो लोग जो है यहाँ पे टाइम पे आ जाते हैं और बायर ने जो भी बोला है उस हिसाब से वो लोग टेस्टिंग करते, प्रोडक्ट का टेस्टिंग करते, नेट वेट, ग्रॉस वेट करते, क्वांटिटी चेक करते, क्वालिटी चेक करते और लोडिंग के टाइम पे वहां पे अवेलेबल भी रहते। तो बायर कब थर्ड पार्टी इंस्पेक्शन करवाना चाहता है वो बायर बताएगा, उसके हिसाब से हमको जो है एक्सपोर्ट के अंदर थर्ड पार्टी इंस्पेक्शन एसजीएस का करवाना पड़ेगा और उससे हमें सर्टिफिकेट लेना रहेगा। नेक्स्ट होता है सर्टिफिकेट ऑफ ओरिजिन। तो एक बार हमारा गुड्स एक्सपोर्ट हो जाएगा, उसके बाद बिल ऑफ लेडिंग हमको मिल जाएगा, उसके बाद जो है चैम्बर ऑफ कॉमर्स से हम सर्टिफिकेट ऑफ ओरिजिन ले सकते हैं और ऑनलाइन प्लेटफॉर्म भी है C O O dot D G F T dot G O V dot in करके जो प्लेटफॉर्म है वहां से भी हम सर्टिफिकेट ऑफ ओरिजिन निकाल सकते हैं। या फिर non preferential certificate of origin है तो हमारी जो एक्सपोर्ट प्रमोशन काउंसिल है वहां से भी ये सर्टिफिकेट हम निकाल सकते हैं। सर्टिफिकेट ऑफ ओरिजिन के बारे में पूरा डिटेल में वीडियो इस सीरीज के अंदर आगे आएगा। तो जनरली जो है एक्सपोर्ट के अंदर इतने डॉक्यूमेंट आते हैं, फिर डिपेंड रहता है और भी टेस्टिंग रिपोर्ट्स वगैरह हो गया, तो बायर जो मांगता है उस हिसाब से मैं डॉक्यूमेंट प्रिपेयर करता हूं, फिर मैं एक्सपोर्ट करता हूं और सारे ओरिजिनल डॉक्यूमेंट बायर को कुरियर से भेज देता हूँ। तो इसी हिसाब से जो है मैं पूरे प्रैक्टिकल डॉक्यूमेंट बनाता हूँ। तो export import business जो है बहुत ही सरल है, उसके रूल्स एंड रेगुलेशंस आप सीखोगे, प्रॉपर आपको गाइडेंस मिलेगा, तो आप अच्छी तरह से आप export import business कर सकते हो। और प्रैक्टिकली आप export import सीखना चाहते हो, गुजराती बिजनेसमैन से बिजनेस सीखना चाहते हो, तो हमारा जो ट्रेनिंग है एवरीथिंग अबाउट export import आप ज्वाइन कर सकते हो और आप आगे बढ़ सकते हो और सक्सेसफुल exporter बन सकते हो। इसके अंदर हंड्रेड परसेंट सिखाने का गारंटी है with life time support. Let's go global together. Thank you. Thank you for watching this video. क्या आप सक्सेसफुल exporter बनना चाहते हो और राइट मेंटर ढूंढ रहे हो? Then join our mission, mission go global, जिसके अंदर मैं आपको मेंटरिंग करूंगा और गाइड करूंगा। मिशन गो ग्लोबल को ज्वाइन करने के लिए मेरे यूट्यूब चैनल में जाइए, वहां पे ज्वाइन बटन को क्लिक कीजिए और ज्वाइन कीजिए एंड साथ में मिलके हम देश का Export बढ़ाते हैं। Let's go global together. Thank you. जय हिंद।